एक बार फिर से सुम्बुल को मिला फेहमान का साथ इस बार कही ऐसे बार कि लोगों का जीत लिया दिल अब जैसे कि अब जानते ही हैं कि विकबांस के घर में सुम्बुल तौकिर खांग जिस तरह से शानीन से लगातार ख्लोज हो रही है अपने गेम पर फोकस नहीं कर रही और घर के कामों में भी ज्यादा एक्टिम नजर नहीं आती उससे वो ट्रोल्स के हद करने भी चट चुकी हैं सुम्बुल के पिता तो उन्हें घर के बाहर से लगातार सपोर्ट कर ही रही है तो अप फहमान खाम ने चुपी तोड़ी है और सुम्बुल तौकीर के लिए एक इमोशनल पोस्ट लिखा दरसल फहमान ने ट्वीटर पर एक पोस्ट शेयर कर सुम्बुल को फाइटर बताया और अपने इस पोस्ट में लिखा बिगबॉंस के घर में जो कुछ भी हो रहा है मैं जानता हूँ स्टेंजल्स के पास रहना आसान बात नहीं बावजुदिस के वो हमेशा और लोगों के साथ कमफरेबल रहती है जिने वो अपना मानती है वो एक फाइटर है और हो सकता है वो कई बार रो लेकिन वो जानती है कि इससे बाहर कैसे आना है और ये एक फाइटर की निशानी है वे फहमान ने जिस तरह से सुम्बुल के सपोर्ट में ये पोस्ट लिखा है वो लोगों के दिल को छुरा है ये पहली बार नहीं जब फहमान आगे आये हैं सुम्बुल के लिए बलकि इससे पहले भी जब शालिन से सुम्बुल के लिंक अप की खबरे जुड रही थी तब भी फहमान ने सामने आकर सुम्बुल को सपोर्ट किया था वही एक बार फिरसे जिस तरह से दिल खुलकर फहमान ने सुम्बुल पर प्यार लुटाया और उन्हें सपोर्ट किया है उससे सोशल मीडिया पर लोग फहमान पर जोब कर प्यार लुटा रहे हैं बता दें कि फहमान का ये पोस तब सामने आया है जब खाल ही में शालीन से क्लोसनेस को लेकर घर में मान्या सिंग ने बिग बॉस ये बात जाहर की कि टीना के पास शालीन के जाने से सुंबुल को जलिसी फिल होती है मान्या के इस खुलासे के बाद सुंबुल के पिता ने भी इन बातों को बेकार बताया था भी अब लगता है कि फहमान ने भी मान्या की इनी बातों को लेकर ये पोस्ट किया है बता दे की खबरे ये भी सामने आई है कि फहमान जलधी बिक बॉस में अपने नए शो धर्म पत्नी के प्रमोशन के लिए शो का हिस्सा बनने वाले हैं कहा जा रहा है कि फेहमान सुम्बल को कई सुझाओ भी देते नजर आएंगे। अब ये देखना दिल्चस्पोगा कि बेकवाँ सिक्सिन में फेहमान की एंट्री के बाद और क्या-क्या नया होता है।